स्वागत करता हूं आप लोगों के आपके अपने चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं IB ACIO second grade का जो एग्ज़ाम हुआ था। आप लोगों को पता है कि जो इसका एग्ज़ाम हुआ था दोस्तों, वो 18 से 20 फरवरी के बीच में इसका एग्ज़ाम हुआ था। तो उसके बारे में आज बात करने वाले हैं हम। सबसे पहले रिज़ल्ट के बारे में बात करेंगे, कैटेगरी कैटेगरी वाइज जो कट ऑफ होता है उसके बारे में बात करेंगे, और जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप लोगों के दिमाग में आ रहा है कि टीयर टू का एग्ज़ाम कब होगा, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम और बात करते हैं रिजल्ट डेट के लिए। तो दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि जिसका एग्ज़ाम है वो 18 से 20 फरवरी को एग्ज़ाम हुआ था। उसके नेक्स्ट फोर डेज़ के ही अंदर आईबी जो था उन्होंने आंसर की रिलीज कर दिया है और एग्ज़ाम जो है वो ऑनलाइन माध्यम से हुआ है, तो इसलिए जितना जल्द से जल्द हो सके वो रिज़ल्ट डिक्लेयर कर देंगे। तो एक मंथ ऐसा माना जा रहा है कि एक मंथ के अंदर ही रिज़ल्ट आ जाएगा, तो इसलिए आप लोगों को 18 मार्च से पहले रिज़ल्ट आ जाएगा। अब बात रहा कि टीयर टू का एग्ज़ाम कब होगा, वो हम आगे की स्लाइड में बात करेंगे। चलिए कटअप के बारे में डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। कटअप डिस्कस करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बता दूं, जो पिछला बार एग्ज़ाम हुआ था आईबी का, उसमें और इसमें बहुत ही फ़र्क है। इसलिए पिछले बार का जो कटअप था सिक्सटी फाइव गया था, उससे पिछले बार कटअप सेवेंटी फाइव भी जा चुका था। तो हम बात करते हैं पिछले बार की कटअप और इस बार की कटअप में क्या डिफरेंसेस रही है। तो इस बार की जो कटअप है, इस बार का जो क्वेश्चन है वो उनका लेवल जो जीके का लेवल था, खासकर स्पेशली जो जीके का लेवल था, उनका लेवल यूपीएससी लेवल का था दोस्तों। और जो अदर भी सब्जेक्ट थे उनका लेवल भी पिछले की तुलना में हाई था। तो इसलिए आप लोगों को पता है कि हाई होने के कारण इस बार कट ऑफ कम जाएगी। ओके, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट कट ऑफ की बात बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो कट ऑफ है दोस्तों वो है जनरल की कैटेगरी वाइज कट ऑफ के में आ चुके हैं। हम लोग बात करते हैं कि जनरल की कट ऑफ कितनी रहने वाली है। तो जनरल की कट ऑफ अगर आप 58 प्लस हैं तो आप हो सकते हैं, बट अगर आपका स्कोर 60 टू 65 के बीच में लाई कर रहा है तो आप कंफर्म हो, आप टीयर टू के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो। ठीक वैसे ही अब हम बात करते हैं ओबीसी के बारे में। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो और अगर आपका स्कोर 56 प्लस आ रहा है तो आपका आप सेफ हो, क्योंकि इसके बाद नॉर्मलाइजेशन भी होगा। लेकिन अगर आप 58 से 63 के बीच में लाई कर रहे हो तो आप टीयर टू का प्रिपरेशन कर सकते हो। हम बात करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी की ओर, जो कैटेगरी है एससी। अगर दोस्तों आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपका स्कोर जो है 48 प्लस है और तो आप सेफ हो, आपकी संभावना बढ़ सकती है आफ्टर नॉर्मलाइजेशन के बाद। और अगर आपका स्कोर 50 से 55 के बीच में है तो आप टीयर टू का एग्ज़ाम करें, क्योंकि ये आपका 100 परसेंट है। इस स्कोर में आपका 80 परसेंट रिजल्ट बताया जा सकता है, आ सकता है। हम बात करते हैं एसटी की कटअप के बारे में। तो जो एसटी की कटअप है वो आप लोगों का 50 से 54 के बीच में रहने वाली है, ओके। और जो 47 मार्क्स दिखाया गया है यहाँ पे, 47 मार्क्स अगर आपका है तो आप 80 परसेंट सौ अंदर हो, 80 परसेंट आपका आ सकता है, क्योंकि इसके बाद नॉर्मलाइजेशन भी होगा, ओके। ये नॉर्मलाइजेशन का स्कोर में यहाँ तक आ जाओगे। अब हम बात करते हैं अपनी लास्ट कैटेगरी जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है। पिछली बार तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी नहीं थी तो इसलिए कट ऑफ भी पिछली बार नहीं बताया गया था। इस बार का जो ई डब्ल्यू एस का जो सेफ स्कोर है वो 59 से लेकर 64 के बीच में है। अगर आपका स्कोर 57 प्लस रहता है तो आप सेफ हो, ओके दोस्तों। चलिए अब हम आगे बात करते हैं कि टीयर टू का एग्ज़ाम कब होगा। तो दोस्तों अगर रिजल्ट 18 मार्च तक आप लोगों को आ जाता है तो जो आपका एग्ज़ाम है वो लास्ट अप्रैल तक आप लोगों का एग्ज़ाम आ जाएगा। उसके साथ ही आप लोगों का अगर इसमें एग्ज़ाम नहीं हुआ लास्ट अप्रैल में तो आप लोगों का एग्ज़ाम मई के फर्स्ट वीक में हो जाएगा, मई के फर्स्ट वीक में हो जाएगा। इसलिए मैंने अगर ये में ये अगर आप फर्स्ट वाले स्कोर में आ रहे हो तब पर भी आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, क्योंकि आपका जो संभावना है वो एट्टी परसेंट है दोस्तों। लेकिन अगर आप इस स्कोर में आ रहे हो तो आप कंफर्म हो, क्योंकि उसके बाद नॉर्मलाइजेशन होगी, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन मेंशन थी नोटिफिकेशन में, ओके। अब आगे बढ़ते हैं कि आप मेरे चैनल को क्यों सब्सक्राइब करें। तो इस चैनल पे एग्जाम एनालिसिस होता है, कटअप के बारे में बताया जाता है और रिजल्ट के बारे में बताया जाता है कि रिजल्ट कब आने वाली है, टोटल वैकेंसी कितनी है उसके बारे में बताया जाता है और फॉर्म फिलिंग जो है वो कैसे फॉर्म फिलअप किया जाता है उसके बारे में बताया जाता है। और हम बहुत जल्द स्टार्ट करने वाले हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए कुछ सब्जेक्टों के लिए बैचेज, ओके। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को सारी बातें समझ में आया होगा। आप अपने स्कोर मेरे कमेंट में मेंशन करें। Thank you दोस्तों, thank you so.